एक बंद अंतराल में फलन का उच्चिष्ट और निम्निष्ठ मान। फलन का उच्चिष्ट मान। यदि एक बंद अंतराल a b पर फलन f(x को परिभाषित किया जाता है, तब इस फलन को x बराबर c पर निरपेक्ष या व्यापक उच्चिष्ट वाला एक फलन कहा जाता है तथा c a b के अंतर्गत आता है। यदि a b के अंतर्गत सभी x के लिए f x f c से छोटा या बराबर हो। फलन का निम्निष्ठ मान। यदि एक बंद अंतराल a b पर एक फलन f x को परिभाषित किया जाता है, तब इस फलन को x बराबर d पर एक निम्निष्ठ वाला फलन कहा जाता है तथा d a b के अंतर्गत आता है। यदि a b के अंतर्गत सभी x के लिए f x f d से बड़ा या बराबर हो। प्रमेय, माना कि f एक बंद अंतराल i बराबर a b पर एक सतत फलन है, तब f निरपेक्ष उच्चिष्ट मान होता है तथा f i में कम से कम एक बार इसे ग्रहण करता है। इसके अलावा f निरपेक्ष निम्निष्ठ मान होता है तथा f i में कम से कम एक बार इसे ग्रहण करता है। प्रमेय, माना कि f एक बंद अंतराल I पर एक अवकलज फलन है तथा माना कि c I का कोई आंतरिक बिंदु है, तब f डैश c बराबर शून्य होता है। यदि f c पर अपना निरपेक्ष उच्चिष्ट मान प्राप्त करे। F डैश c बराबर शून्य होता है। यदि f c पर अपना निरपेक्ष निम्निष्ठ मान प्राप्त करे। कार्य नियम। चरण एक। अंतराल में f के सभी महत्वपूर्ण बिंदु ज्ञात कीजिए, अर्थात बिंदु x ज्ञात कीजिए, जहाँ या तो f डैश x बराबर शून्य है या f अवकलनीय नहीं है। चरण दो, अंतराल के अंत बिंदु लें। चरण तीन, अंत बिंदु में f के मान का परिकलन कीजिए। चरण चार, परिकलन मानों में से f के उच्चिष्ट और निम्निष्ठ मान को पहचानें। ये उच्चिष्ट मान f का निरपेक्ष उच्चिष्ट मान होगा तथा निम्निष्ठ मान f का निरपेक्ष निम्निष्ठ मान होगा।